पर्गी से कॉंग्रेस विदायक संजयादों के नावालिक बेटे दुवारा खुद को गोली मार कर आत्महक्त्या की यह जाने का संसर्निकेज मामला सामने आया है गोली लगने के कारण का अभी तक खुला सार नहीं हो पाया है सुसना मिलता ही कॉंग्रेस विधाक संजय यादव सहित, कुत्रमंतरी, तरुन भनोत और कांग्रेस के कई दिग्रज नेता नेपियर टाउन स्थित अस्पताल के बाहर पहुच गए इधर अस्पताल के बाहर भारी पुलीस बलतेनात किया गया है जबलपूल जीले के बरगी से विधाक संजय यादव को आदि घाटी छेतर में रहते हैं इसी बंगले में उनके सुलावर से बेटे विभू उर्फ भोड ने खुद को गोली माद ली लहुलुहान हालत में विभू यादव को पास ही के अस्पताल पहुचा गया जहां डोक्टर ने काफी देर तक उसे बचाने का प्रयास किया लेकिन वह उसे नहीं बचा पाए थोड़ी देर बाद डोक्टरों ने विभू यादव को म्रत घुसित कर दिया विभू यादव के सीर पर गोली लगी है हलाकि अभी तक यह इसपष्ट नहीं हो पाया है कि विभूर ने यह कदम क्यों उठाया बताया यह भी जा रहा है कि विभूर यादव के कमरे से पुलीस को एक सुसाइड नोड भी मिला है जिसमें उसने लिखा है कि मेरी मा बहुत अच्छी है मेरे पिता बहुत अच्छी है पुलीस ने विभूर यादव के कमरे को लोग कर जाच शुरू कर दी है